देश दुनिया के वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें zee salaam. लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
इधर चीन में बारिश और सैलाब के सबब बड़ी आबादी मुतासिर है। यहाँ अकेले henan में 30 लाख से ज्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, जिन्हें महफूज मकामात पर भेजा गया है। चीन पिछले कुछ दिनों से मौसम की मार झेल रहा है। ड्रोन से ली गई ये तस्वीर हैं चीन के henan सूबे की, जहां बारिश और सैलाब की वजह से आम जिंदगी पूरी तरह से दरहम बरहम हो चुकी है। बारिश की वजह से अकेले henan सूबे में 30 लाख से ज्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 3 लाख से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर भेजा गया है। और सैलाब की वजह से henan में 10 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। तो वहीं झेजियांग और फुजियान सूबों में हुई बारिश के बाद फिर से कई इलाकों में पानी भर गया। ये तस्वीर बता रही हैं कि कुदरत का कहर चीन पर कैसा है। सैलाब मुतासिर इलाकों से लोगों को रेस्क्यू करने के लिए 1800 से ज्यादा फायर फाइटर्स को तैनात किया गया है, जो दिन रात लगाकर लोगों को इसी तरह रेस्क्यू कर रहे हैं। चीन में मौसम के इस मार से अब तक 50 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, जबकि 3 लाख से ज्यादा लोगों को महफूज मकामात पर पहुंचाया गया है। Bureau report, Zee Media. चीन के झेजियांग से आज चक्रवाती तूफान एनफा के टकराने का इम्कान है। इसके सबब वहां पहले से ही शदीद बारिश हो रही है, जिससे शहरों में सैलाब जैसे हालात हैं। ये खबर तफसील से देखिए। चीन के साहिली इलाकों में चक्रवाती तूफान एनफा के दस्तक के पहले ही कई इलाकों में तेज बारिश हो रही है। तस्वीर चीन के तटीय सूबे झेजियांग की है, जहां सनीचर को भारी बारिश हुई। देखते ही देखते कई शहर पानी में डूब गए, चारों तरफ सैलाब जैसे हालात हो गए। झेजियांग में शहरों की एरियल तस्वीर पर जरा नजर डालिए। सिर्फ मकानों की छत दिखाई दे रही है। घरों के कैंपस से लेकर सड़क तक पानी में डूबी हुई है। ये देखिए कैसे दुकानों में पानी घुस गया है। ये दुकानदार दुकान के अंदर भरे पानी को बाल्टी से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है। हालांकि उसे शायद ही कामयाबी मिले, क्योंकि बाहर का और दुकान का लेवल एक होने से पानी फिर अंदर जा रहा है। शहर के बीच में पानी भरने से शख्स का स्कूटर खराब हो गया है, जिससे इसे पैदल ही ले जाना पड़ रहा है। शहरों के बाहर का नजारा भी कुछ ऐसा ही है। तूफान से पहले ही बारिश से सड़कें दरिया बन चुकी हैं। फिलहाल अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि झेजियांग से आज चक्रवाती तूफान एनफा टकरा जाएगा। Bureau report, Zee Media.